सब्सक्राइब कीजिए ब्रिस एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक बेडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके मित्रों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 21 अक्टूबर 2020 का दिन ब्रिस रासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 21 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है पंच में नक्छत्र है मूल पक्च है सुकल पक्च दिन है बुद्ध बार आज के दिन सुर्य उदय का समय है छे बजी के पचीस मिनट में सुर्य अस्त का समय है पंच बजी के पैंतालीस मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 11 घंट 19 मिनट 8 सेकेंड का महिना है अस्विन दोस्तों आज के दिन आपके लिए सुभ समय नहीं है असुभ समय सुरू होता है 11 बजी के 40 मिनट एम से 12 बजी के 28 मिनट पीम तक राहुकाल सुरू होता है 12 बजी के 5 मिनट पीम से 1 बजी के 30 मिनट पीम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग, इस वेडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें मित्रों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा तोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है, तो आप उसे भी देखें मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके सिक्षा के बारे में यानी की आपके पढ़ाई लिखाई के बारे में मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आने वाले समय के दोरान सिक्छा के छित्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अबश्य मिलेगा आने वाले समय से पहले अगर आपके सिक्छा के छित्र में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या था तो उस पड़ेसानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा क्योंकि इस काम को करने में आपका शमय आपका भाग्य आपका शात अबश्य देगा वैसे अगर आपके कामकाज आपके बेपार बेवसाई की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामानने रहेगा मित्रों आने वाले समय से पहले अगर आपके कामकाज में आपके काड़े च्छित्र में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या था तो उस पड़ेसानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके कामकाज में आपके काड़े च्छित्र में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके सुवास्त की बात करें तो सुवास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा मित्रों आने वाले समय के दोरान आपको अपने रहन सहन अपने खान पान के परती साबधानी बरतना होगा वैसे अगर आपके घर पड़ीबार की बात करें तो घर पड़ीबार के दृष्टी कौन से आपका समय सामानने से बहुत जयादा नीचे है तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दोरान आपके लिए भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई क्या है मित्रों आने वाले समय के दोरान आपके लिए भाग्यसाली रंग है हरा और फिरोजी आने वाले समय के दोरान आपके लिए भाग्यसाली अंक है साथ यानी की सेबन इसके बाद बात करते हैं आपके आने वाले समय के उपाई के बारे में मित्रों टोटका बहुत ही जियादा सामाननी है आजिके दिन आप चितकबडी गाई को यनी की जो गाई काली और सफेद हो उस गाई को आपको भोजन कराना है उस गाई को आपको चारा खिलाना है अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हड़ जगा से यर कर दें धन्यवाद